हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं long beans और मसूर दाल की सब्ज़ी। long beans के बहुत सारे रेसिपी आपने बना के खाए होंगे। एक बार long beans और मसूर दाल के इस सब्ज़ी को बना के देखिए, घर में हर कोई आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इस सब्ज़ी को आप रोटी, चावल या पराठे के साथ खा सकते हैं, बहुत बढ़िया लगते हैं खाने में। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। एक गठरी LONG beans लिए हैं। LONG beans को अच्छे से धो के साफ कर लेंगे। LONG beans को धोने के बाद इस तरीके से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिए हैं। दो पीस मीडियम साइज के आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में काटने के बाद पानी के अंदर रख दिए हैं, जिससे कि आलू काले ना पड़ जाए। इस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी मसूर दाल को एक घंटा पहले भिगो के छोड़ दिए थे। उसके बाद दाल में से सारे पानी को निकाल दिए हैं। कढ़ाई के अंदर डाल देंगे दो टेबलस्पून सरसों के तेल। मैं आज सरसों के तेल में बना रही हूँ, लेकिन आप जो भी तेल में खाना बनाते हैं आप उस तेल में इस सब्जी को बना सकते हैं। तेल के अंदर डाल देंगे हाफ टी स्पून कलौंजी, हाफ टी स्पून जीरा और हाफ टी स्पून राई। मसाले को थोड़ी देर के लिए चटकने देते हैं। मसाले चटक गए हैं। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून के जितना बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन को पाँच से सात सेकंड के लिए भुनने के बाद ऐड कर देंगे कटी हुई आलू। मसाले के साथ मिक्स करते हुए आलू को तब तक भुनेंगे जब तक आलू गोल्डन फ्राई ना हो जाए। आलू देखिए गोल्डन फ्राई हो गए हैं। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे एक बड़े साइज के लंबाई में कटी हुई प्याज। आलू के साथ प्याज को मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक प्याज सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं और प्याज का कलर भी हल्का चेंज हो गए हैं। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे कटी हुई लॉन्ग बीन। मसाले के साथ मिक्स करते हुए beans को भुनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। beans को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर। मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट। अदरक के साथ साथ ऐड कर देंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कटी हुई एक बड़े साइज के टमाटर। सब्जियों के साथ सारे मसाले को मिक्स करते हुए भुनेंगे डेढ़ से दो मिनट के लिए।
सब्जियों को भूनते हुए डेढ़ से दो मिनट हो गए हैं। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे भिगोया हुआ मसूर दाल। दो पीस हरी मिर्च को टुकड़ों में तोड़ लिए हैं, डाल देंगे हरी मिर्च। सब्जियों के साथ दाल को मिक्स करते हुए भुनेंगे दो से ढाई मिनट के लिए। दाल को भूनते हुए दो से ढाई मिनट हो गए हैं। अब कढ़ाई के अंदर ऐड कर देंगे पानी। जिस कटोरी के नाप से हाफ कटोरी मसूर दाल लिए थे, सेम कटोरी के नाप से ऐड कर देंगे दो कटोरी पानी। स्वाद अनुसार ऐड कर देंगे नमक। नमक डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि हमने आलू फ्राई करते टाइम भी नमक ऐड किए थे। पानी के साथ नमक को मिक्स करने के बाद ढक के मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम में सब्जी को पकते हुए तीन मिनट हो गए हैं। अब गैस के फ्लेम को स्लो कर देंगे। बीच बीच में एक दो बार ढक्कन हटा के सब्जी को चला देंगे। उसके बाद फिर से ढकते हुए पकाएंगे जब तक दाल सॉफ्ट ना हो जाए। थोड़ी देर बाद फिर से ढक्कन हटाएंगे। दाल, सब्जी और आलू जो है अच्छे से गल चुके हैं। फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए आलू जो है कितने आसानी से कट हो रहे हैं। इसका मतलब सारे सब्जियां जो है बढ़िया तरीके से गल चुके हैं। हाफ टी स्पून के जितना चीनी ऐड कर देंगे। चीनी डालने से इस सब्जी का जो टेस्ट है और भी बढ़िया आते हैं। फिर भी अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते तो आप चीनी को स्किप कर सकते हैं। चीनी के साथ साथ ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। चीनी और गरम मसाला को सब्जी के साथ मिक्स करने के बाद ढक के स्लो फ्लेम में छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन हटाएंगे। LONG beans और मसूर दाल की सब्जी एकदम रेडी है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। अब सब्जी को सर्व कर लेते हैं। एक बार मेरे तरीके से बनी हुई LONG beans और मसूर दाल के सब्जी को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके सब्जी कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.